Malleswari जी हैं, हमारे सहयोगी कुंतल के साथ वो मौजूद हैं। कुंतल।
जी बिल्कुल, 2000 सिडनी Olympic गेम्स की ब्रॉन्ज मेडल विनर, भारतीय weight lifting की लेजेंड आप कह सकते हैं Karnam Malleswari हमारे साथ है। ये बताइए मैम कि किस तरह से आप इसको देखेंगी, बेहतरीन weight lifting और अपनी बॉडी वेट से लगभग ढाई गुना ज़्यादा वज़न उठाई mirabai chanu और ये सिल्वर मोमेंट, क्या कहेंगी?
आ, बहुत खुशी की बात है, बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात है क्योंकि फाइनली 21 साल के इंतज़ार के बाद आ, अब फाइनली मेडल आया है। एंड इस मेडल को मैं बहुत पॉजिटिव तरीके से देखती हूँ क्योंकि India में weight lifting culture बनेगा। अब इस मेडल देखते हुए जितने भी हमारे युवा वेट लिफ्टर्स हैं उनको मोटिवेशन मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा आगे बढ़ने के लिए। एक रास्ता सा खुला हुआ है कि भी अब तक थोड़ा सा डाउट था स्पोर्ट्स में और मेडल नहीं आ रहा है और मेडल नहीं आ रहा है, तो ये हमारे सारी वेट लिफ्टर्स के लिए बहुत ही गोल्डन चांस है।
काफ़ी कठिन था सफ़र, देखा जाए रियो में आ, अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई थी mirabai chanu. इसके आगे फिर एक साल बाद ही वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल की, इसके आगे कॉमनवेल्थ खेलों में, फिर एशियन चैंपियनशिप में देखा गया कि क्लीन एंड जर्क कैटेगरी में वर्ल्ड रिकॉर्ड रिकॉर्ड की, 119 किलोग्राम वजन उठाई और जिस तरह से उन्होंने मेहनत की, विदेशों में ट्रेनिंग की, टेक्निक्स इंप्रूव करने की कोशिश की, तो 4-5 साल इंतज़ार करना पड़ा। तो क्या कहेंगे आप, एक एथलीट के लिए कितना मुश्किल होता है और कितना डिटर्मिनेशन, कितना ग्रिट की ज़रूरत होता है?
देखिए, उस लेवल में जाना एंड रियो में काफ़ी उसका कंपटीशन ख़राब हो गया, उसके बाद उसने अपने मनोबल को गिरने नहीं दिया, ये, ये बहुत अच्छी बात है। उसके बाद लगातार इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स में उसने बेहतरीन से बेहतरीन प्रदर्शन करती गई एंड बहुत अच्छी तरह मेंटेन किया अपना आपको एंड कॉन्फिडेंस का साथ किया। एंड इसमें हमारा जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री एंड हमारा जो सैफ साई जो है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ India ने बहुत अच्छा भूमिका निभाया। जैसे उसका इंजरी हुआ तो भी उसको बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ करवाया, विदेश में भेजा, अमेरिका में भेजा, वहाँ ट्रीटमेंट भी उसने लेती रही एंड प्रैक्टिस भी करती रही। तो जो हमारा देश की जो सपोर्ट है सिस्टम उसके साथ था, उसका उसने अच्छा फ़ायदा उठाया एंड हमारा कंट्री के लिए आज ये खुशी का मौका मिला।
बाकी एथलीटों के लिए कितना आसान होगा अब, मतलब एटलीस्ट मेंटली सभी रिलीव्ड है कि पहले ही दिन मेडल डे अगर देखा जाए तो पहले दिन ऐसे दूसरे दिन मेडल आ गया है, तो बाकी जो एथलीट्स हैं अभी काफ़ी मेंटली रिलैक्स्ड वे में अप्रोच कर सकते हैं कि हाँ हमारे पास मेडल तो है, अभी मेडल की जो संख्या है वो बढ़ाना है।
देखिए, रिलैक्स तो कोई प्लेयर नहीं हो सकता जब तक कंपटीशन नहीं होती, आ, लेकिन ये है कि एक फर्स्ट मेडल हमारा शुरुआत एक गुड लक के साथ।
क्योंकि खाता खोलना कई बार बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
ये, ये एक जैसे अगर मेडल नहीं आया, एक दो मेडल मिस हो गई तो एक निराशा टाइप माहौल बन जाता है, लेकिन शुरुआत से ही मेडल आता है तो एक प्रोत्साहन मिलता है एंड खुशी मिलती है, ओके उसमें उनका मेडल आया तो हमारा भी चांस है, गुड लक वाला एंगल आ जाता है कि भाई हाँ हमारे देश के लिए अच्छा है एंड हम मेडल जीत सकते हैं, कॉन्फिडेंस आता है।
कानों की बाली जो है mirabai chanu की, वो बहुत ट्रेंड हो रहा है सोशल मीडिया में, क्योंकि वो ओलंपिक कलर्स के कानों की बाली पहनी हुई थी, तो काफ़ी स्टाइलिश भी है। तो mirabai chanu जो है वो कंपटीशन के बाहर, जो इवेंट के बाहर जब रहती है तो कैसी है? काफ़ी शांत स्वभाव की है, दिखती है बाहर से एटलीस्ट, तो कैसी है अगर थोड़ा बहुत आप बताएं सबको।
ठीक है, शांत भी है एंड एग्रेसिव भी है, क्योंकि weight lifting एग्रेसिव स्पोर्ट है, लेकिन वो बहुत ही स्टेबल एंड कॉन्फिडेंट लड़की है एंड उसको पता है क्या करना है क्या नहीं करना है एंड बहुत फोकस है, बहुत डिसिप्लिन लड़की है।
2000 में आपने जब मेडल जीती थी भारत के लिए सिडनी में, उसके बाद से weight lifting के बारे में लोगों, लोग जानने लगे, भारत में इंटरेस्ट लेवल जो है बढ़ने लगा। तो क्या आप, अब आपको लगता है कि आने वाले दिनों में जो यंगस्टर्स हैं स्कूल में, कॉलेजेस में, वो भी weight lifting को एक स्पोर्ट के हिसाब से वो भी खेलना चाहे, चाहेंगे?
देखिए, India में weight lifting में स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा, टैलेंट बहुत ज़्यादा है। अगर हम इस स्पोर्ट को आगे बढ़ाएं एंड इंफ्रास्ट्रक्चर एंड कोचिंग उनको प्रोवाइड किया जाए, बहुत सारी weight lifting में मेडल आ सकते हैं आने वाले Olympics में। एंड ये जो मेडल है ये जो हमारे युवा वेट लिफ्टर्स है उन लोगों के लिए एक मोटिवेशन के साथ है कि भाई हाँ ठीक है, एक अच्छा माहौल बना है, एक मेडल आया है तो हम भी कोशिश करेंगे।
ABP NEWS आपको रखे आगे।